असलाम लेकुम आवर्स किचन वी सिमा में वेलकम। अलाथ आला के फजलो करम से आप ठीक ठाक होंगे। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज मैं आपके साथ चॉकलेट ब्लू बैंड बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। चॉकलेटी मखन आप बच्चों को ब्रेड पर लगा कर दें। बहुत ही मज़े का बनता है। बजार का ब्लू बैंड आप छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। जब आप गर पर चॉकलेटी ब्लू बैंड बनाएंगे। चलते हैं रेसिपी की तरह। बिस्मिल्ला इरह्मान इरहीम। डेरी केका फ्रेश क्रीम लेंगे। इसको ब्लेंडर में डालेंगे। 2-3 मिन तक क्रीम को ब्लेंड करेंगे। अब बलाई से भी मक्षन इस तरह निकाल सकते हैं। और फिर उसमें चॉकलेट आड कर लें। यह देखें करीम ठीक होना शुरू हो गई है। 2 टेबल स्पून चॉकलेट आड करेंगे। मैंने यॉंग्स वालिम की चॉकलेट ली है। आप अगर चाहें तो टू टेबल स्पून शुगर आड कर लें। मैंने यहां पर शुगर आड नहीं की। इसको ब्लेंड कर लेंगे। आप नेटेला यहां पर किसी और ब्रेंड की भी चॉकलेट ले सकते हैं। यह देखें मक्षन आना शुरू हो गया है। चॉकलेटी मक्षन बन गया है। अब इसको निकाल लेंगे। चॉकलेटी मक्षन को एट एट बॉक्स में डालकर फ्रीज में 15 दिन के लिए रखकर आप मफूज कर सकते हैं। अब इसको ब्रेट पर लगाएंगे। बहुत ही मज़े की रेसिपी है। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। आप अपने बच्चों को जुरूर बना कर खिलाएं। और हुद्बीन चुआए करें। अल्ला हाफेज। बहुत है।